Morning students, रजे कला पा लेसन स्टार्ड किता सी, पिलर्ज ओफ डेमोक्रेसी ते उस दे वेचा पां, participation of people, public opinion, rule of law दे बारे पड़या सी ता, अच पां, तीसरा concept पड़ागे, decision making mechanism, decision making दा मतलब वी फैसला के में लिया जाना दा डेमोक्रेसी दे वेच, One of the essential aspect of democracy is that power is not concentrated in any one individual or any institution. Power एज़ी, किसे एक बंदे दे हाथ वेच, जा किसे एक इंस्टिटूट एक सांस्ता दे हाथ वेच नहीं हुंदी. Concentrate मतलब एक हाथ दे वेच केंदरेत नहीं हुंदी. In India, the decision-making powers lies with the three organ of government. India दे वेच, जो power है, वो 10 organ है, जडे government दे, उनना दे हाथ वेच, वो केड़े केड़े तिन ओर्गन है. Legislature, विदान पालिका, Executive, कार्ज पालिका, and Judiciary, निया पालिका. इनना तिनना दे हाथ वेच, सारी power नू डिवाइड किता हुया है. All three organ perform their functions in accordance with the provision made in constitution. जडे तिन ओर्गन ऐसर कार दे, तिन अंग मनने जान देया, ए किस तरा देनल काम कर देया? ओ परवीजान दे according काम कर देया, उनना हदाइतां दे according काम कर देया, जेडिया इनना नू Constitution देवेच दित्तिया हुया, ए सविदान देवेच दित्तिया गईया हन. So, the legislature is concerned with the making of law. Legislature नू अपा विदा आन पालिका केंने है? Legislature कादे ना सबंदेत हुन दिया? विद the making of law कनून नू बनाउना, सब तो पाईलना ला कनून बनाउने है जेडे. उनना नू काउन बनाउन दाए? Legislature विदा आन पालिका. इग्जीक्योटिव नूँ असी कार्जपालिका कहने है इट डील्स विद दा एक्चुवल एक्जीक्यूशन ओफ दा लौ। होन एक्जीक्यूटिव का देना डील कर दिया? एक्चुवल एक्जीक्यूशन जेडे लौ लेजिसलेचर द्वारा बनाई गईया, उनना नू लागू करना की दा काम है? एक्जीक्यूशन दा। कार्ज पालिका दा काम है की ओ लौ नू इंप्लीमेंट करें, इंप्लीमेंटेशन ओ दी लोकां तो करवावें, ए सारा काम है जड़ा कनून नू लागू करना, ओ एक्जीक्यूशन दे हिससे अउंदाई। तीसरे नमबर ते अपने कोले आ गया, युडिश्री, थर्ड और्गन युडिश्री इनफोर्सस दा लौ मेड बाई दा लेजिसलेचर, और युडिश्री की कर दिया, इनफोर्सस, मतलब की लागू करवावं दी है, ए त्यां रख दिया की लोके इस दी रिस्पेक्ट करन, इस दी पालना करन, लौ दी जड़े के लेजिसलेचर द्वारा जांदिया, दा कोट अफ जस्टीस आर फुली इनडीपेंडन, कोट अफ जस्टीस, मतलब नियादिय दालते है, जड़ी इनडीपेंडन जो युडिश्री है, इनडीपेंडन kisे ते वी जड़ी है गिया हो, किसे दे वी दबा दी ना के, किसे नो भी गल्त नियां नहीं द टे सकदी ते के रिश्वत वगएरा एस तरह दा कुछ भी जड़ा है गा नहीं चल दा डेमोक्रेसी गर्मेंट दे वेच निरपाखत तौर ते युडीश्री निया कर दिया है बिना किसे पेदपाव दे बिना किसे दा जड़ा है गाई पाखपाव पूरे बिना किसे तो बहुत ही इमानदारी दे नाल, इंडीपेंडेंट होके हरे एक तरह दे दबामा तो स्तंतर होके ही जो निया कर दी है। बहुत ही जो नाल, इंडीपेंडेंट होके ही जो नाल, इंडीपेंडेंट है। इनना दोहां बोडीज तों भी इंडीपेंडेंट ही है। इनना तों भी स्तंतर है। अज़ आपां जो डिसीजर मेकिंग मेकैनिसमा ओदे वैच गर्मेंट दे थ्री ओर्गन दे बारे डिसकस कीता है। थी औरगन लेजिसलेचर, एक्जेकुटिव और युडिश्री. लेजिसलेचर गंसेर्न विद मेकिंग अफ लाउस, एक्जेकुटिव, इंप्लिमेंटेशन अफ लाउस, एंडीश्री इन्फोर्स दा लाउस, दा लेजिसलेचर. सो नेक्स्ट अपने को जो लास्ट कंसेप्ट अपना होदा यह कॉमोडेशन ओफ डिफ्रेंस जो इंडिया दे वैचा आपा कहे देने यहां वेरियस फेक्टर कॉंट्रीब्यूट टू मेकिंगा सोसाइटी डाइवर्स इंडियान सोसाइटी है जेडी उन्हों डाइवर्स बनोन वास्ते पहनता वाली बनोन दे वास्ते बहुत सारे फेक्टरा जेड़े कॉंट्रीब्यूट कर देया केड़े केड़े फेक्टरा रिलीजन कास्ट लेंग्वेज ट्राइबल अडेंटिटी कल्चर रीजन इंडिया देवेच बहुत सारे तर्मां, जतां, पशावां, कभील्यां, सब्याचारां अलग-लग राज्यां दे लोक रहीं दे हैं ओ अलग-लग पाशा बोल दे है हम खान, पीन, कपड अलग-लग फेस्टिवल अलग-लग ठीक है So, it is essential to accommodate the interest of the various social entities in order to avoid any conflict amongst the people होन एदे विच की है कि ए सारे फेर वी इनिया पें तम होन दे बावजूद वी लोग सारे कठे होके ही रहें दे या सारे यां दे वेच यूनिटी है तो आप आप यह इतना ही कह सकते हैं कि यूनिटी इन डाइवरस्टी तो यह सुने होगा कि कहीं दिया कि इंडिया दे वेच यूनिटी इन डाइवरस्टी है वी अनेकता दे वेच वी एकता इंडिया दे वेच अग्गे आग्या इंडिया इ वेच आवरी परसन इस फ्री तो प्रक्टाइज एड प्रीच और हर रुवासति है। आव रुवरीज़न सारे ता रुवरीज़न सारे ता रुवरीज़न एकुजी रिस्पेक्ट देनाल देखे जान देया। The group of people who are socially and economically backward due to centuries for exploitation are given special concession by the Indian government. जेडे लोग समाजिक तौरते आर्थिक तौरते पच्छडे होया बहुत ही सपराणिया सादिया तो ना जेवे उना दा कोई शोशन होया सी ता करके उपच्छडे होया ता उनना नूँ भी इंडियन गवर्मेंट दे द्वारा बहुत सारी या स्पेशल सूल ता दित्तियां जान दिया है ते सेकुलर कंट्री मतला के हरेक आदमी नूँ पाम्यों हिंदुआ सिखा इसाइया क्रिस्चन इसाइया ठीक है जो भी यह सिख है ओना नूँ आफदा तार्ममनन दी आफदे तार्मिकस थाना ते ओन जान दी पूजा पाठ करन दी पूरी पूरी अजादी है इनहेंसिंग हुमेन डिगनडी आदमी दी जो सेल्फ रिस्पेक्ट आउनू बदाऊना एदे वच की है इन इंडिया वुई है रीड कास्ट जेंडर लीजर पले अन इंपोर्टर रोल इन डिटर्माइंग वैदर और नॉट पीपल आ ट्रीटर इकुली लोग बैला की सी व विमेन मनियोर्टीज रीपर्जेंट शोशल ग्रोप देट आर ट्रीटर आनिकुली इन नू अनिकुली ट्रीट कीता जान्दा सी विमेन ड्लोवर कास्टर मनियोर्टीज हैव सफर्ड सेंस टाइम इमोरियल शुरू दे टाइम तो लेके प्राचीन समय तो लेके ही विमेन लोवर कास्टर दे लोकानू जा मनियोर्टी का टगिनती वर्गानू डिस्क्रिमीनेट किता गया है शुरू देवेच बट डेमोक्रेसी परहिप्ट दीस डिस्क्रिमीनेशन्स डेमोक्रेसी एस डिस्क्रिमीनेशन नू पेदपाव नू पूरी तरह देना रोक दिया है मना